नमस्कार दोस्तों आपका स्वागत है सरकारी ग्यान फोर यू में दोस्तों आप सब कैसे हैं उम्मीद अच्छे होंगे तो भीया पैट 2022 वाले सभी छात्रों के लिए बहुत बहतरीन खबर आपको इस वीडियो में देने वाला हूँ और आपने जो पैट 2022 में स्कूर किया है अब उसका फल आपको देखने को मिलने वाला है जिया दोस्तों यूपिटर पले सी के अंदर किन किन विग्यापनों पर काम चल रहा है और मार्च के मैने में आपको कौन कौन से विग्यापन देखने को मिलने वाले हैं तो इसके बारे में आपको बहुत ही मत्रपुन जानकारी इस वीडियो में देने वाला हूँ वीडियो सुरू करने से पहले जो मेरे चैनल पर नए वीवर्स हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें जिससे आपको किसी भी भरती को लेकर कोई भी authentic news जो बिलकुल आयोक के अंदर चल रही हो सबसे पहले आपको मिल जाए तो भहिया बात करता हूँ यूपिटर पलेसी से आने वाले मार्च के महिने में विग्यापनों को लेकर जिया दोस्तों आपको मैंने बताया भी था पहले कि यूपिटर पलेसी के अंदर तीन से चार विग्यापन आपको बहुत जल्द देखने को मिलने वाले हैं और सबसे पहला विग्यापन कौन सा होगा और यूपिटर पलेसी कब तक जारी कर रहा है यह आप देख सकते हैं दोस्तों यह जो खबर छपी है इसमें साफ साफ यह लिखा है कि मार्च से सुरू होंगी 7000 पदों पर भरतिया खेर यह खबर आपको आज देखने को मिल रही है लेकिन यह खबर आपको मैंने 15 से 20 दिन पहले बता दी थी कि मार्च में आपके कैई विग्यापन यूपिटर परलस जारी कर रहा है मार्च में और अपरेल में तो भईया सबसे पहले बात कर लेते हैं देखे ग्राम पंचायत अधिकारी के 1400 पद ग्राम पंचायत अधिकरी यानि की वीपियों के 1400 पद और गन्ना परेविक चक्के करीब 900 पदों पर भरती के लिए विग्यापन निकाला जाएगा और आयोग के पास 15,000 से अधिक पदों पर भरती का अधियाचन यानि प्रस्ताव प्राप्त हो चुके हैं इनका मिलान कराया जा रहा है सामाना योगता वाले पदों का विग्यापन एक साथ निकाला जाएगा जिससे अभ्यरतियों को बार बार आविधन ने करना पड़ेगा ठीक है तो भईया एक तो भरती आपकी वीपियों की होगी जिसका विग्यापन आपको मार्च और अप्रेल में देखने को मिलेगा एक भरती आपकी वीडियों की होने वाली है जिसका विग्यापन भी आपको मार्च और अप्रेल में देखने को मिलने वाला है ठीक है दोस्तो और आपको दोस्तो बता दूँ इसमें उत्तर प्रदेश अधिनस्यवा चनायोग मार्स से नई भरतियों की प्रकिरिया शुरू करेगा जिसमें 7000 से अधिक पदों पर भरतियों के लिए आवेदन लिये जाएंगे आयोग ने इसके लिए तयारियां शुरू कर दी है और भरतियों के लिए प्राड़मदी कहरता परिक्षा यानि के पैट 2022 उत्रीन कर चुके पात्री चात्र माने जाएंगे मतलब जिनके पास पैट 22 का स्कोर कार्ड है केबल वही चात्र इन पदों के लिए आवेदन कर सकते हैं कने सायक के 5000 पदों पर भरतियां आयोग सबसे बड़ी भरती कने सायक के करीव 5000 पदों पर करेगा जिसमें सिचाई विवाग वे revenue department के 1000 पद शामिल होंगे दोस्तो एक और नई भरती है जिसका विग्यापन आपको देखने को मिलने वाला है और वो आपकी भरती है ICDS की यह देख सकते हैं ICDS के करीव 800 पद बताए जा रहे हैं दोस्तो यह आपका होता है Child Development Services यानि की Integrated Child Development Services यानि की बाल विकास विभाग में यह भरती निकलेगी 800 पदों पर और यह भरती भी आपको PET 2022 के आधार पर देखने को मिलने वाली है जिन विभागों के प्रस्तावों में कुछ खामिया रह गई है उसे दूर कराया जा रहा है और आयोग चाहता है कि कने सायक के पदों पर सबसे पहले भरतिया करते हुए विभागों को चैनितों के आवंटर की सूची बेज दी जाए और दोस्तों भरतियों के साथ आपको परिणाम देखने को मिलने वाले हैं आधिनस्यवा चैनायोग इसके साथ ही इन तयारियों में भी जुटा है कि पुरानी भरति परिक्षा करते हुए उसका परिणाम जारी कर दे जाए और परिक्षा परिणाम बनवने काम तेज करा द करीब 21-22,000 भरतियां आनी थी और देखी वो भरतियां आई थी ये बाते कहीं भी गलत नहीं थी और आपको 9,000 पद A&M के देखने को मिले थे 8,000 पद लेकपाल के देखने को मिले थे सप्लाइ स्पेक्टर UDLD गी वेकेंसी थी और JA की वेकेंसी थी 1200 पद होगी तो कुल मिलाकर 20-22,000 पदो पर भरतियां पैट 2021 से निकली थी ठीक है और भाईया पैट 2022 से 15,000 पदो पर भरतियां होनी है इस बात में कोई शक नहीं है और ये भरतियां निकलेंगी इसी साल में और जो मेरे पास जानकारी है वो ये है कि मार्च के महिने में और अपरेल के महिने में ठीक है चार विज्ञापन यूपिटर पलेसी जारी करने जा रहा है और वो चार विज्ञापन कौन से हैं ये देख लिजी आप एक تो आपका होगा कने सायक का J.A. का एक आपका होगा के महेने में आपको ये čारो विग्यापन देखने को मिल जाएंगे और आप ये मानगर चलिए कि दो विग्यापन मार्च में और दो विग्यापन अपरेल में तो बाइया जिन चात्रों ने patch 2022 की परिक्षा दी है बिल्कुल जी जान के साथ लगे रहें आपके विग्यापन आपके सामने हैं बहुत परिक्षाइं आपके सामने हैं है ना कभी भी निराश होने की आवसकतर नहीं है तयारी को आगे बढ़ाते रहिए और जिनका पैट 2022 में अगर भाईया आप जे ए की भरती के लिए जा रहे हो ना तो आपका अगर 62 या 63 भी हैं तो आपको मेनकदम देने का मोगा मिलेगा ठीक है वीडियो और वीपियो के अलग है इसका विग्यापन यूपिटर पलसी अलग जारी कर सकता है तो भाईया भरतियां बहुत हैं तैयारी को ढंग से करते रहिए निराश बिलकुल ना हुई है और आपको कम से कम मैंने ब अर yanlış तो जैनल को लिए कर सकते हैं हैं और अपने काम की एसी ही और